हरियाणा में भारत jodo yatra का आज अंतिम दिन है। इस yatra के पहले दिन से ही ये सवाल स्वास्थ्य मंत्रालय ने उछाल दिया कि corona की guidlines का पालन किया जाए, यानी भारत jodo yatra पर प्रश्न चिन्ह लगाने का काम कर दिया है। वैसे खबरें आ रही है कि चीन में corona फैलता जा रहा है। ये भी खबरें हैं कि भाजपा नेता सतीश पूनिया राजस्थान में जनाक्रोश yatra निकाल रहे हैं। कर्नाटक में भी yatra चल रही है। हिमाचल के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू भी corona संक्रमित हो गए हैं। इसके बावजूद राहुल गांधी की भारत jodo yatra के हरियाणा में प्रवेश पर जिस तरह से corona का मुद्दा उछाला गया तो राहुल गांधी ने जवाब दिया कि corona yatra को रोकने का बहाना है। राहुल गांधी का कहना है कि सरकार हिंदुस्तान की शक्ति और सच्चाई से डर गई है, उनकी मोहब्बत की दुकान से डर गई है। इस तरह corona से राजनीतिक विवाद शुरू हो गया है। राहुल गांधी ने yatra के पहले दिन ही तीन एजेंडे स्पष्ट कर दिए थे कि नोटबंदी, जीएसटी, बेरोजगारी और महंगाई प्रमुख मुद्दे देश के हैं। बेरोजगारी का सामना आज सारे देश के युवा कर रहे हैं और जवाब ये मिलता है कि नौकरी ना मांगो, अपना बिजनेस चलाकर नौकरी देने वाले बनो। जरा सोचिए कितने युवा ऐसा कर पाए हैं। इस बीच एक मजाक भी चला कि पकौड़े बेचना भी एक बहुत बड़ा काम है। जहां तक महंगाई की बात है तो राहुल गांधी ने कहा कि रसोई गैस सिलेंडर एक हजार रुपए में मिलने लगा है, तो भीड़ में से आवाज आई कि नहीं 1200 का मिलने लगा है और ये महंगाई का एक बड़ा उदाहरण है। हरियाणा में रसोई गैस सिलेंडर एक हजार इकहत्तर रुपए का है। वहीं राहुल गांधी किसानों और जवानों से भी इस मौके पर मिले। पहलवानों से मिलना बाकी है, जैसा कि नेता प्रतिपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने पहले दिन स्वागत करते हुए कहा था कि ये हरियाणा जय जवान, जय किसान और जय पहलवान का प्रदेश है। प्रदेश अध्यक्ष उदय भान ने कहा था कि ये मेवात बलिदानियों का क्षेत्र है। दक्षिण हरियाणा ने सबसे ज्यादा सैनिक दिए हैं तो भिवानी ने मुक्केबाज पहलवान दिए हैं। शाहाबाद और सिरसा ने हॉकी खिलाड़ी दिए हैं। इन सबसे मुलाकात कीजिए। इसके अलावा भारत jodo yatra के बीच corona को लेकर चले विवाद में कांग्रेस का जवाब है कि कांग्रेसी विज्ञान आधारित प्रोटोकॉल मानेंगे, राजनीतिक आधार पर नहीं। यहां तक कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की corona पर रिव्यू बैठक को भी कांग्रेस ने राजनीतिक कदम करार देने में देर नहीं लगाई। पवन खेड़ा का कहना है कि सरकार राजनीतिक प्रोटोकॉल लागू कर रही है, न कि कोविड प्रोटोकॉल।
हालाँकि मांडविया का कहना है कि वे राजनीतिक नहीं, मंत्री हैं। कांग्रेस ने इस पर भी आश्चर्य जताया कि भारत jodo yatra के दिल्ली में प्रवेश से पहले ही केंद्र सरकार corona से डरने लगी है। केंद्र सरकार को corona इस yatra के दिल्ली में प्रवेश करने से पहले ही सताने लगा है। खैर, इस विवाद में ये भारत jodo yatra जारी है और कश्मीर निकट आने वाला है। ANV News के लिए कमलेश भारतीय की ये खास रिपोर्ट।